हेलो फ्रेंड, आज मैं लेकर आया हूँ बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, जो काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। जो बच्चे चैनल पर नए हैं, चैनल को प्लीज़ SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबा लीजिए और वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और हमें इंस्टाग्राम पर जाकर फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। और आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है, पुनरुत्पादन की क्षमता किस प्रकार के ऊतक में सर्वाधिक होती है? संयोजी, पेशी, तंत्रिकी या फिर उपकला। जिन बच्चों को राइट आंसर पता है वो कमेंट बॉक्स में आंसर दें। राइट आंसर इसका हो जाएगा उपकला, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं। अगला है, शरीर में सभी ऐच्छिक तथा अनैच्छिक क्रियाओं की को नियंत्रित करने वाला ऊतक है। पेशी, संयोजी, तंत्रिका या फिर उपकला। राइट आंसर पता है कमेंट करें। राइट आंसर इसका हो जाएगा तंत्रिका, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं। रक्त किस प्रकार का ऊतक है? पेशी, संयोजी, तंत्रिका या फिर उपकला। राइट आंसर इनको पता है कमेंट। राइट आंसर इसका हो जाएगा संयोजी ऊतक, बिल्कुल राइट हो। अगला देखते हैं। अरेखित पेशी ऊतक कहाँ पाए जाते हैं? हृदय, आमाशय, आहार नाल या फिर त्वचा में। राइट आंसर पता है वो कमेंट बॉक्स में लिखें। राइट आंसर इसका हो जाएगा आमाशय, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं। अगला है, संयोजी ऊतक के उदाहरण हैं लिम्फ, हड्डियां, प्रोटीन, ये सभी। जिन बच्चों को राइट आंसर पता है वो कमेंट बॉक्स में लिखें। राइट आंसर इसका हो जाएगा ये सभी, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं। अगला है, संकुचनशील ऊतक के नाम से जाना जाता है। संयोजी ऊतक, रेखित ऊतक, तंत्रिका ऊतक या फिर पेशी ऊतक। राइट आंसर इसका हो जाएगा पेशी ऊतक, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं। अगला है, चेतना ऊतक किस प्रकार के ऊतक को कहते हैं? उपकला, तंत्रिका, पेशी या फिर ये सभी।
राइट आंसर इसका होगा तंत्रिका, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला है, हीमोग्लोबिन पाया जाता है श्वेत रक्त कण में, लाल रक्त कण में, लसिका में, या डी वाला है आ बा, मतलब ए और बी। राइट आंसर बता। राइट आंसर इसका होगा लाल रक्त कण डब्ल्यू बी सी में। किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? थायराइड, पैराथायराइड, पिट्यूटरी, एड्रीनल। जिन बच्चों को राइट आंसर पता है कमेंट बॉक्स में बताएं। राइट आंसर इसका हो जाएगा पिट्यूटरी, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं, मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? 204, 206, 106, 209। राइट आंसर इसका हो जाएगा 206, बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं। अगला है, भोजन का अवशोषण शरीर के किस अंग में होता है? बड़ी आंत, यकृत, छोटी आंत या फिर ग्रास नली। राइट आंसर इसका हो जाएगा छोटी आंत, बिल्कुल राइट, राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं। अगला है, इंसुलिन की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है? दमा, टीबी, डायबिटीज, ये तीनों। राइट आंसर हो जाएगा इसका ये तीनों, बिल्कुल राइट हो जाएगा। यदि दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए और इस वाले वीडियो पर क्लिक कीजिए। ये वाली वीडियो काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट के लिए। आज के लिए बस इतना ही है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के वीडियो में। धन्यवाद।